हेलो एब्रीवन वेलकम अगेन टू नन्वरे देतीमन तो देखिए लास्ट वीडियो हमने चैप्टर नंबर 10 स्टार्ट किया था जिसमें हमने मेले और त्योहार की सभी कुशन कर लिये थे आज हम करेंगे प्रमुक्ष लोग देवता और संत और उसके बाद हमारा एक चोटा सा टॉपिक और है हस्तकला तो उसे सम्बंदित सभी ब्रशनाज हम कर लेंगे और ये चैप्टर भी कंप्रीट हो जाएगा आपका और ये क्लास भी कंप्रीट हो जाएगी नेक्स्ट हम क्लास को स्टार्ट करेंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं कोशन नमबर 29 देखिए राजिस्थान के कौन से लोग देवता पंच पीरों में सामिल हैं तो वो हैं राम देव जी, गोगा जी, पाबू जी, हर्भू जी और मेहा जी तो इसकी ट्रिक जो है वो मैंने आप लोग जी, गो से गोगा जी और पहाड का जो पा है उससे है पाबू जी और हा से हर्भू जी और में से है मेहा जी ठीक है तो जिंदिगी में कभी भी ये कुशन का अंसर आप लोग गलत नहीं करोगी अगला देखिए गोगा नवमी कव मनाई जाती है तो यहां नवमी वर्ड आ गया है इसका मतलब नवमी में तो मनाई जाएगी तो गोगा नवमी जो है भादरपद कृष्ण नवमी को मनाते हैं गोगा मेड़ी कहां इस्तित है तो यह हनुमानगर जिले में इस्तित है तो देखिए भादरपद कृष्ण नवमी को गोगा नवमी के रूप में हम मनाते हैं और इस दिन गोगा जी की पूजा करते हैं और गोगा मेड़ी कहां है हनुमानगर जिले में हैं तेजा जी मेले का आयोजन कहां किया जाता है तेजा जी जिन्होंने गायों को बचाने के लिए अपने प्राणों की बाजी लगा दी थी तो इनके मेले का आयोजन परवत सर नागोर में किया जाता है नेक्स्ट दिखिए उटों के देवता के रूप में पूझनिये लोग देवता कौन से हैं तो उटों के देवता के रूप में पूझे जाते हैं पाभू जी जो क्या थे राठोर थे तो पाभू जी को उटों के देवता के रूप में पूझा जाता ह अगला देखिए 34 question पाबु जी का मुख्य इस्थान कौन सा है very very important question जिसका answer जो है वह 50% बच्चों को नहीं आता है पाबु जी का मुख्य इस्थान कौन सा है तो वह है पाबु मंड ठीक है पाबु मंड उनका मुख्य इस्थान है मीरा भाई का जन्म कहां हुआ था तो इनका जन्म मेरता में हुआ था राठोर वन्स के कुडकी ग्राउं में इनका जन्म हुआ था मीरा भाई का विवा किस बंस में हुआ था तो ये तो राठोर वंस की थी और इनका विवा जो है वह हुआ था शिशोद्या वंस के महाराना जो थे भोज राज उनके साथ इनका विवा हुआ था और ये कुश्यन जो है वो आपका पूछा भी गया है रीट के एक्जाम में दादू दयाल ने कब अकवर से भेंट की थी तो इन्हों ने भेंट की थी फत्यपुर सीकरी में 1585 इस्वी में विश्णोई संप्रदाय के प्रवर्तक है विश्णोई संप्रदाय के प्रवर्तक कौन है तो इनके प्रवर्तक है जामबो जी जामबो जी महराज जो है वह है विश्णोई संप्रदाय के प्रवर्तक थे जाम्बो जी का जन्म कब और कहां हुआ? तो ये विश्णोई संप्रदाई के प्रवर्तक हैं और इनका जन्म 1508 की भादरपद कृष्ण अस्टमी को पीपासर नागोर में हुआ था जसनात जी का जन्म कहां हुआ था? जसनात जी का जन्म कहां हुआ था? नागोर में जाम्बो जी का जन्म हुआ था और बीका नेर में जसनात जी का जन्म कतरिया सर बीका नेर में हुआ था जसनात जी किस व्यक्ती से प्रभावित हुए थे? तो जसनात जी गोरक नात जी से प्रभावित हुए थे राजिस्तान के लोकसंत जो स्वैम असिक्षित रहते हुए भी लोगों में सिक्षा की अलग जगाई देखिए खुद तो असिक्षित थे लेकिन फिर भी इन्होंने सिक्षा की अलग जगाई तो जाने जाते हैं श्रद्दानाची याद रखना है राजिस्तान के सेखावटी शेत्र में सुर्द्दानात जी जाने जाते हैं जो खुद सिक्षित नहीं थे लेकिन इन्हों ने जन जन में सिक्षा की अलग जग आई थी स्रध्यनानात जी का संबन्द किस स्थान से था तो इनका सेखावटी से संबन्द था श्रध्यनात जी ने देत्या कहां किया था सीकर जले के लक्षमनगर्ण में ठीक है और यहीं पर एक आशिरम उसका निर्मान करवाया था जहांपर सभी वर्गों के लोग जो है वहे रहते थे किस संत का आदर्श वाक्य है कि स्वक्षता में ही इश्वर का निवास है अब आपने देखा है आपने हाल ही में एक्जाम दिया था कि ये जो वाक्य होते हैं यह भी आते हैं किसी के कथन जो है एक्जाम में पूछे जाते हैं तो याद रखना है स्वच्छता में ही इश्वर का निवास इस्थान है तो वो संत कौन है जिन्होंने ये आदर्शे वाक्य कही वो है स्रद्दानाजी कास्ट कला का प्रमुक केंदर कौन सा है कास्ट कला यानि लक्डी की जो कला है लक्डी से जो भी चीज़े बनाई जाती है तो इस कला का प्रमुक केंदर कौन सा है वै है बसी चित्तोडगर लकड़ी के बेवार, कावर और रंगाई चपाई के टपपे कहां बनाये जाते हैं बसी चित्तोरगड में ही बनाये जाते हैं लकड़ी के खिलोने और कट पुतली के लिए प्रिसिद्ध इस्थान कौन सा है लकडी के खिलोने और कटपुतली के लिए जो इस्थान है वह है उदेपुर लकडी की मूर्तियां कहां बनाई जाती हैं लकडी की मूर्तियों के लिए जो इस्थान है वह कौन सा है जेठाना डूंगरपुर लकडी का फरनीचर कहां का प्रसिद्ध है तो लकड़ी का furniture जो है वह सेखावटी और भीकानेर का प्रसिद्ध है तो देखिए कास्ट कला से सम्बंदित जो है 5-6 question जो है वह बनते हैं क्या क्या बनते हैं कि बसी चित्तोडगर जो है वह कास्ट कला के लिए इसका प्रधान गेंद्र है यहाँ पर और यह जो लकड़ी क बीकानेर में यहाँ furniture बनता है तो यह जहां के भी प्रसिद्ध है वो चीज आप याद रखिएगा इन सभी के नाम तेरा कोटा के लिए प्रसिद्ध कौन सा इस्थान है तेरा कोटा यानि कि जो मिट्टी से मूर्तियां बनाई जाती है तो प्रसिद्ध इस्थान है मौलेल नाथद्वारा के पास में ही मौलेला गाओं है जो की इस काम के लिए प्रसिद्ध है तेरा कोटा की वस्तूधे निर्मित कहा की जाती है यह अलबर और बाडमीर में निर्मित की जाती है मिट्टी से मूर्ति बनाना ही क्या है टेरा कोटा है तो देखिए टेरा कोटा जो है मिट्टी से मूर्थियां जो है बहुत सारी सजावती वस्तुएं जो है वह बनाई जाती है और नात द्वारा के जो पास में मौलेला गाओं है इसके लिए प्रिशिद्ध है और यहीं पर अलवर और बाडमेर में भी यह टेरा कोटा की वस्तुएं बनाई जाती हैं लाक की अबूशन कहां के प्रसिद्ध हैं लाक के अबूशन प्रसिद्ध हैं जैपुर और जोतपुर के किस इस्थान की थेवा कला प्रसिद्ध है यह कुश्चन जो है वो आपके एक्जाम में आया हुआ है किस इस्थान की थेव थेवाकला प्रसिद्ध है, यहां हलांकि यह रीट में भी आया हुआ है, यह question जो है first grade में, second grade में भी पूछा जा चुका है, तो वह है प्रतापगड, प्रतापगड की थेवाकला प्रसिद्ध है, और यह थेवाकला क्या है, परिभासा देखिए, काच पर वारी की सोने की जो प्रतापगड की रंग के अंकन को कहते हैं, ब्लू पॉट्री, मूलेवान पत्थरों को तराशने का काम मुख्य तक कहां किया जाता है, तो यह किया जाता है जैपुर जिले में, कपड़े पर छपाई के लिए प्रसिद्ध कौन कौन से इस्थान है, कपड़े पर छपाई क हमारी six class भी होती है complete, मिलते हैं next वीडियो में, next chapter के साथ, next class के साथ, thank you